आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी जियो की सिम से मैसेज नहीं जा रहा है, यानी कि Message Send Nahi Ho Raha Hai जियो की सिम से, तो आप ये प्रॉब्लम कैसे ठीक कर सकते हैं। आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको रीट्राई या फिर फेल्ड जैसी कोई प्रॉब्लम आती है मैसेज सेंड करने पर, तो आपको सबसे पहले चेक करना है अपनी सिम के नेटवर्क। जैसे कि यहाँ पर हमने सिम वन से मैसेज किया है तो सिम वन के यहाँ पर हमारे नेटवर्क आ रहे हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सेकंड, आपको चेक करना है जिस नंबर पर आप मैसेज सेंड कर रहे हैं वो नंबर अगर इनवैलिड है या फिर गलत है तो आपको इस टाइप की प्रॉब्लम आती है। यहाँ पर आपको उसके बाद थर्ड चीज़ चेक करनी है अपनी सिम में रिचार्ज। अगर आपकी सिम का रिचार्ज ख़त्म हो चुका है तो आपका मैसेज यहाँ पर नहीं जाएगा, तो एक बार आप रिचार्ज चेक कर सकते हैं। अगर उसके बाद भी आपको प्रॉब्लम आती है तो आप अपने फ़ोन में यहाँ पर सेटिंग्स को ओपन करिए। उसके बाद आपको नीचे आ जाना है। नीचे स्क्रॉल करके एक ऑप्शन आएगा मैसेज के नाम से, मैसेजेस पर क्लिक करिए। उसके बाद आपको मिलेगा मोर सेटिंग्स, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद एसएमएस सेंटर नंबर, जियो की सिम अगर आपकी सिम वन पे है तो सिम वन पर क्लिक करिए, सिम टू पर है तो सिम टू पर क्लिक करिए। हमारी वन में है। क्लिक करने के बाद एक नंबर यहाँ पर आपको शो होगा। अगर आपका ये नंबर गलत है तो आपका मैसेज यहाँ पर नहीं जाएगा, तो आप इसे चेक कर सकते हैं। अपने फ़ोन में किसी ब्राउज़र को ओपन करिए। यहाँ पर आपको सर्च करना है Jio SMS centre number. उसके बाद अपना स्टेट, जैसे कि अगर आपका उत्तर प्रदेश है तो आप यहाँ पर एंटर करेंगे, अगर आपका दिल्ली है तो दिल्ली सर्च करेंगे। उसके बाद यहाँ पर Jio message centre number change नहीं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो जो आपका स्टेट है उसके सामने आपको नंबर मिलेगा, इसे आप कॉपी करिए और या फिर आप इसे मैनुअली एंटर कर सकते हैं, तो हम कॉपी कर लेते हैं। उसके बाद आपको same SMS centre number में जाकर इस नंबर को अपनी जियो की सिम के लिए एंटर कर देना है। तो हम इसे कट करते हैं और उसके बाद इसे एंटर करेंगे और ओके कर दीजिए। उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।